क्वेश्चन नंबर थ्री पूछ रहा है which of the following statement और स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट अबाउट Albuquerque. तो Albuquerque के बारे में कौन सा कथन सही है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, वन बाय वन रीड करते हैं। पहली स्टेटमेंट कहती है ही introduce permit system for ships, तो उन्होंने शिप्स के लिए एक परमिट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। He acquired Goa from Sultan of Bijapur in 1510, उन्होंने गोवा को किससे एक्वायर किया, बीजापुर के सुल्तान से 1510 में, हो सकता है। During his reign sati was encouraged, तो जब वो रूल कर रहे थे पोर्टुगीज़ की तरफ से तो सती जो थी उसको काफ़ी एनकरेजमेंट मिला था। सोचिए क्या आंसर होगा। चलिए देखिए, आपको पता है Albuquerque को real founder of Portuguese power कहा जाता है ईस्ट के अंदर। इसी वजह से अब हम देखेंगे कि क्या-क्या उन्होंने ऐसी चीज़ें करी जिसकी वजह से उनको real founder of Portuguese power India के अंदर या फिर ईस्ट के अंदर कहा जाता है। सबसे पहला था उन्होंने शिप्स के लिए परमिट सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया जो अभी तक नहीं किया गया था, तो पहली स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। गोवा को एक्वायर कर लिया उन्होंने, किससे, सुल्तान ऑफ बीजापुर से। तो यहाँ पर भी ये उनका एक कमर्शियल एक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनेगा गोवा, तो ये भी हम आगे आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट हो जाती है। अब बात करते हैं और इसके अलावा क्या किया गया। इसके अलावा जो नेगेटिव चीज़ करी गई वो था बिटर पर्सिक्यूशन ऑफ मुस्लिम्स, तो मुस्लिम्स को पर्सिक्यूट किया गया, तो ये उनकी रिलीजियस पॉलिसी का एक पार्ट था, क्योंकि उनको भेजा ही इसलिए गया था कि मुस्लिम मिडिलमैन को आप हटाइए बीच में से ताकि डायरेक्टली इंडिया और यूरोप ट्रेड कर सके, ठीक है। So it was one of the drawbacks of Albuquerque policy. इसके अलावा एक अच्छी चीज़ जो उन्होंने करी वो करी फोर्टिफिकेशन ऑफ गोवा। देखिए उस वक्त यही था कि जो आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होते थे, चाहे वो कमर्शियल एक्टिविटी के लिए या मिलिट्री एक्टिविटी के लिए, उनका फोर्टिफिकेशन बहुत ज़रूरी था। अगर आप अपने एरियाज़ को फोर्टिफाई कर लेते हैं तो लोकल लोगों से बचा सकते हैं, इवन जो आपके एनिमीज़ होते हैं उनसे भी बचा सकते हैं। ये जो चीज़ थी ये स्टार्ट करी Albuquerque ने, फोर्टिफिकेशन ऑफ गोवा किया गया, इसी वजह से उनका जो कमर्शियल इंटरेस्ट था वो फर्दर कंसोलिडेट हो गया। और इन्हीं के टाइम पर ही सती जो थी उसको बंद कर दिया गया था, तो एनकरेज नहीं किया गया था, सती वाज एबोलिश्ड। तो ये भी ध्यान रखिएगा। हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, डी, क्योंकि पहली दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तीसरी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है।